फैक्टरिस के उपर घूम रहे इस मशीन का क्या काम होता है? एक ऐसा आदमी जिसने पोल्शा जितनी महंगी कार फ्री में खरीद ली और एक ऐसा पैन जिसके अंदर कीडे होते हैं और जब भी हम नाखून काटते हैं तो हमें दर्थ क्यों नहीं होता? जानने के लिए बने रेना विड़केन तर्थ क्या आपको पता है कि जब बिल गेट्स की शादी हुई तो एक भी फोटो या एक भी विडियो इंटरनेट पे नहीं आया और उसका रीजन यह है कि बिल गेट्स ने शादी हवाई के लनाई आइलेंड पे की थी और उस एरिया के जितने भी होटेल्स थे सब के सब उन्होंने बुक कर लिये थे ताकि कोई भी मिडिया यहाँ पे रूम ना बुक कर पाय और बस यही नहीं उन्होंने जितने भी आसपास के एवेलेबल हेलिकॉप्टर थे सब हायर कर लिये ताकि वो लोग हेलिकॉप्टर से उनकी शादी की बीच में ना आ पाए नमर 19 ये वैसे के एक आदमी ने पोर्शा खरीदी वो भी बिल्कुल फ्री में पर कैसे तो बात ये है कि एक आदमी ने पोर्शा खरीदी और कहा कि मैं पेमेंट चेक से करूँगा और एकदम रियल चेक की तरह उस आदमी ने सब कुछ फिल करके पोर्शा खरीद ली और उसके कुछ दिन बाद पता चला कि वो चेक फेक था और उसके बाद जो फोन नमबर था वो ट्राइ किया पर वो भी नौट रिचेबल था और वो आदमी आज तक नहीं मिला है और किस तरीके से उसने फेक चेक किया और सब कुछ किया वो भी आज तक पता नहीं चला है दमा 18 क्या आपको पता है डेंटिस्ट इंपोर्टेंट क्यों होता है अगर नहीं तो जरा ये फोटो देखो इस बंदे का एक आईब्रो नहीं है पर फिल भी मैं गैरेंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपने पहले दाथ ही नोटिस किये होंगे उसके थोड़ी देवाद आईब्रो या शायद मेरे कहने पे ही आपने आईब्रो नोटिस किये होंगे क्योंकि स्माइल एक ऐसी चीज है जिसके उपर इंसान की सबसे पहले नजल जाती है तो हमेशा हस्ते रहना चाहिए नमबर 17 आपने हमारे प्राइम मिनिस्टर्स की सारी फोटो इंटरनेट पे देखी होंगी पर अब मैं आपको हमारे प्राइम मिनिस्टर्स की ऐसी फोटोस दिखाऊंगा जो बहुत मतला बहुती कम ही लोगों ने देखी है ये फोटो है सोनिया गांदी की और ये पुरानी फोटो है मोदी जी की ये है राहूल गांदी की और ये है मन मोहन सिंग जी अपने बच्चों के साथ और ये वाली फोटो है ममता बैनर जी की अभी जितने भी मैंने फोटोस दिखाए ये आज कल के लोगों ने बहुत ही कम देखी है आप पका इस कैमरे की फोटो देख के ये सोच रहे होंगे कि इस कैमरे का क्या हाल हो गया तो मैं आपको बता दूँ ये कैमरे का मेल्टेट पार्ट है और ये कैमरा एक रॉकेट का लाउंच रिकॉर्ड कल रहा था पर लाउंच के दौरान इतनी गलमी निकली कि एक कैमरा मेल्ट हो गया और सबसे शॉकिंग बात तो यह है कि यह जो कैमरा था वो लॉंच पैड से करीब हाफ किलोमेटर यानि करीब 500 मीटर दूर था जैसे कि आप फोटो में देख सकते हो पर फिल भी लॉंच ने कैमरे को जला दिया इतना स्ट्रॉंग हीट जनरेट होता है स्पेस शेटल लॉंच करते समय आपको टर्मिनेटर मुवी वाले अरनॉल्ड श्वाइजनेगर के बाई में तो पता ही होगा तो इनके दो बच्चे थे इनमें से एक बच्चा अपनी मा के साथ रहा और चोटा वाला बच्चा अपने पापा के साथ और अब आप ये फोटो देखो देखिए दोन में एक ऐसा होटेल है जहां आप अल्मोस्ट फ्री में दे सकते हो यहां आपको खाना फ्री में दिया जाता है और यहां आप जब तक चाहे रह सकते हो क्योंकि यहां बस एक डॉलर ही लिया जाता है पर बस इनके एक ही शर्थ है कि यह आपको पूरे नाइट यूटूब प चारा नहीं मिला था और उसका मिल्क प्रोडक्शन भी कम हो गया था पर इसका सल्यूशन निकालने के लिए मॉस्को के कुछ लोगों ने गाए पे वी आर ग्लासिस का इस्तिमाल किया और वी आर में एकदम हरी बरी खेतों के वीडियो दिखाए जिससे काउ को पहले से भी ज् बनता है नमर 12 ये क्रिकेट के सबसे बड़ी कोइंसिडेंस में से एक है देखो इस फोटो में ABD और MS दोनी दोनों सेम जगह पे देख रहे हैं और उसी टाइम पे विराट और आमला नीचे देख रहे हैं और इस मैच में विराट और आमला दोनों बहुत बुरा खेले थे अब ये कोइंसिडेंस है या कुछ और आप नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना क्या आपको इस दुनिया के सबसे ज्यादा टेस्ट लेस फूड के बारे में पता है नहीं तो उसे कहते हैं कॉन्ना यकूर और ये एक जैपनीज फूड है इसमें बिलकुल भी टेस्ट नहीं होता मतलब थोड़ा भी नहीं होता और इसी वज़े से इंगलिश में इसे कुल भी नहीं आता क्यूंकि स्टार्च और वाटर दोनों में कुछ खास टेस्ट टेक्स्टर या फ्लेवर नहीं होता अभी मैं आपको एक एसी स्टूरी बताऊंगा जो आपको आपकी लाइफ में बहुत काम आएगा तो एक आदमी इंटर्वियू देने गया था और तीन आदमी ने कहा मुझे यहां पे कोई ग्लास नहीं दिख रहा तो इंटर्वियूर ने कहा तुम्हारे सामने ही तो है ग्लास उसे उठाओ तो आदमी ने कहा यहां कोई ग्लास नहीं है सौरी पर मुझे कुछ नहीं दिख रहा तो इंटर्वियूर ने थोड़ा फ्रस्टेट हो गया और उसने ग्लास उठाते हुए कहा यह रहा ग्लास और उतने में दूसरे दो इंटर्विवर्स हसने लगे और आदमी ने कहा बिना चुए मैंने ग्लास को उठा लिया थैंक्यू सर् आप इसे उल्टा करोगे तो आपको सेम एक परफेक्ट इमेज ही मिलेगा यह बनाना आसान नहीं है खासकर अगर हम नैचरली बात करें तो क्योंकि परफेक्ट वाटर जैसा स्काई सेट होना उतना भी आसान नहीं है और थोड़ी सी गलती पूरे फोटो का कॉंसेप्ट इंचा गया है देखो यह सीधा है और यह उल्टा पर फिल भी फरत पता नहीं चलता कमाल की फोटोग्राफी है इस फोटो के लिए एक लाइक तो बनता है जैसे के आपको पता होगा कि जब भी हम बीच पे घूमने जाते हैं तो लहरों का मजा लेते लेते एक नाएक मेंब को सब के सामान का ध्यान रखना पड़ता है जिसके वाज़े से वो व्यक्ति अच्छे से इंज्वाइ नहीं कल पाता तो इसका बहुत ही ज्यादा स्मार्ट सेलूशन है कि जब भी आप बीच पे जाओ तो साथ ही एक दो डाइपल के पैकेट्स लेके जाओ और अपने सामा को डाइपल के अंदर रख दो और उसके बाद आप बीच पे अच्छे से इंज्वाइ कर सकते हो अपने सामान की कोई चिंता किये बिना क्योंकि डाइपल को कोई भी चेक नहीं कल था नमबर सेवन अभी ये जो बाइक आपकी स्क्रीन पे दिख रही है वो आपको पहली बा ये बाइक बनाई गई है एक कमाल के मोटिव से दरसल बात ये है कि ये दोनों भाई हैं और उनमें से एक बाई की आंखें पाइदाशी चली गई थी और इसी वज़े से दूसरे बाई ने ऐसी बाइक बनाई जिसमें बैठ के उसके भाई को ऐसा लगे जैसे कि वो ही बाइ वो शायद ये आपने कभी देखा होगा क्योंकि इस पैन के अंदर कीडे होते हैं दरसल ये पैन इस तरीके से मैनिफेक्चर किया जाता है कि आधे पैन में एक पानी टाइप का फ्लूइड बढ़ा जाता है और उसके बाद इन में जिन्दा वर्म्स डाल लिये जाते हैं फ इससे ज्यादा कुछ खास तो है नहीं इसमें पर फिर भी इस पैन की कीमत बहुत ज्यादा होती हैं स्लिपर्स पहनते हो अगर हां तो आपको ये नहीं पहनना चाहिए इंडा के अमेंडेड मोटर वहिकल्स एक्ट के अंदर अगर किसी को बाइक चलाते समय स्लिपर्स चप और इसलिए आपको ये नहीं पहनना चाहिए और इसे एक्सिडेंट के चांस भी बढ़ते हैं सो अपनी जान के लिए आपको ये नहीं पहनना चाहिए नमर तुरी ये एक बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है कि पहले के जो एक्टर्स होते थे उनको ज्यादा पेमेंड नहीं दी जाती थी लेकिन 1990 से पहले अमियता बच्चन ही एक ऐसे एक्टर थे जिनको करोड में पेमेंड दी जाती थी नमर टू आपने अपने लाइफ में एक ना एक बार ये फैक्टरी के उपर लगे चमकदार गुमते वे चीज़ को देखा ही होगा तो आखेर इसका परपस क् पर इसका काम करना जरूरी है इसे wind turbine ventilator कहा जाता है जब फैक्टरी में काम किया जाता है तो बहुत टाइप की tools और इतना सब heavy machinery की वज़े से यहां बहुत heat generate होती है और उसे वहां काम कर रहे लोगों को खुटन होगी और बढ़ती गर्मी की वज़े से वो अपना काम नहीं कर पाएंगे और इसी वज़े से यह लगाये जाते हैं गरम हवा हल्की होती है तो वह उपर जाती है और उपर यह turbines होते हैं और उनकी वज़े से यह हवा बाहर बेज दी जाती है और ऐसे फैक्टरी के अंदर का माहूल अच्छा रहता है और लोगों को गर्मी नहीं होती औ पर नाखून और बाल काटते समय दर्थ क्यों नहीं होता तो इसके पीछे एक रीजन है और वो यह है कि नाखून और बाल जो होते हैं वो डेट से बनते हैं जिसमें बलड नहीं होता और वो पहले से ही डेड होते हैं क्यों उन्हें काटे या ना काटे इससे फरक नहीं जितना नाकून का हिस्सा बढ़ता है, अगर हम ऊसे काटें तो हमें दर्द नहीं होगा, zum plus तष़ासे ज्वाइंट होता है, उसे काटने से दर्द होता है, क्योंकि उतना हिस्सा एलाइव से बनता है, और उसमें ब्लेट भी सल्कुलेट करता है, इस वीडियो को शेयर करना क्योंकि आप ऐसी मैसी वीडियो तो शेयर कर देते हो लेकिन इनफॉर्मेटिव वीडियो को छोड़ देते हो